आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही बेहतरीन और सुपर टेस्टी रेसिपी लेकर के आए हैं। तो आज gujrat ka famous recipe बनाएँगे जो कि है ढोकला। तो आज ये जो ढोकला बनेगा एकदम स्ट्रीट स्टाइल और हलवाई लोग जो बनाते हैं उससे भी बेहतर बनेगा। ऐसे ढोकला आप कभी नहीं खाए होंगे, इतनी बेहतरीन बनता है। और इसकी टेक्सचर देखिए, इसमें कितनी ही जाली बने हैं और इतनी ही स्पॉन्जी और मेल्टिंग माउथ आपका जो ढोकला बन करके रेडी हो जाएगा। नहीं तो इनो का इस्तेमाल करना है, नहीं आपको सिट्रिक एसिड्स का इस्तेमाल करना है, फिर भी ये जो है ढोकला आपका परफेक्ट बन करके रेडी हो जाएगा। इसमें जाली देखिए कितनी जाली पड़े हैं और एकदम सुपर टेस्टी आपका बस पंद्रह मिनट में ही इंस्टेंट ढोकला बन करके रेडी होगा। जिसे भी खिलाइएगा टेस्ट भूल नहीं पाएगा।
Everyone welcome back to in my channel.
तो चलिए इसे बनाते हैं और इसकी रेसिपी शेयर करते हैं।
So आज फिर आई हूँ मैं आप लोग के साथ न्यू वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तो चलिए इस रेसिपी को बनाते हैं, आप लोग के साथ शेयर करते हैं। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल लेंगे और उसमें हम एक कप लेंगे बेसन। तो बेसन आपके कितनी भी ताज़ी हो, लेकिन एक बार आप इस तरह से छान के ज़रूर लीजिएगा। छानने से जो इसमें गुठलियाँ वगैरह है वो भी निकल जाते हैं। और दूसरी बात, अगर फ्रेश बेसन है फिर भी छानना इसलिए ज़रूरी है कि थोड़ा सा इसमें एयर पास हो जाते हैं और बेसन जो हल्का हो जाता है, जिसकी वजह से ढोकले का रिजल्ट बहुत बेहतरीन आता है। अब इसमें क्या करेंगे, हाफ टी स्पून डालेंगे हम नमक, हाफ टी स्पून डालेंगे हम हल्दी पाउडर और एक पिंच इसमें डालेंगे हींग। अगर इससे पहले आप हींग के इस्तेमाल नहीं करते थे तो ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद हम डालेंगे एक टेबल स्पून ऑयल और बिना फ्लेवर का, और एक ही टेबल स्पून इसमें डालेंगे हम दही। तो सभी चीज़ों को डाल करके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम half cup लिए हैं पानी, half cup पानी को इस्तेमाल कर करके एकदम पुअर कंसिस्टेंसी का जो बैटर है वो बना करके रेडी करेंगे। तो बैटर का जो है कंसिस्टेंसी आपको एकदम परफेक्ट रखनी है। तो पहले हम हाफ के ये कप पानी का ही इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि बेसन जो है ज़्यादा पानी अब्जॉर्ब नहीं करता है। और बेसन जो आप क्वालिटी का, अच्छे क्वालिटी का लीजिए और थोड़े से जो बारीक वाले होते हैं वो बेसन लीजिएगा, तो आपके बहुत ही अच्छे जाली आएँगे ढोकले में। जिस तरह से मेरे आए हैं उस तरह से ही जाली आएँगे। ऐसे देखिए half cup पानी में हमारा एक चम्मच पानी बच गया है। परफेक्ट कंसिस्टेंसी वाला बैटर जो है वो बन करके रेडी है। स्पून से अगर चेक कीजिएगा तो आपके जो स्पून को अच्छे से कोट कर लेगा, लेकिन वो पोअर में है, वो, वो आपको जो है इसी कंसिस्टेंसी का बैटर रेडी करना है। अब इसे दस मिनट के लिए फूलने के लिए रख देते हैं। तब तक लेंगे एक केक टिन और उसे हम क्या करेंगे, इस तरह से ग्रीस कर लेंगे, दो बूंद ऑयल डाल करके। तो इसे ग्रीस करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप थोड़ा सा बिगनर है तो आप ग्रीस कर लीजिएगा तो आपको रिक्स नहीं रहेंगे, ढोकले ज़रे से भी नहीं चिपकेंगे। अब हमारा बेसन को फूलते हुए दस मिनट हो चुका है, ये अच्छे से फूल चुका है। दही आपको फ़र्स्ट टाइम ही डाल देना है, जिससे कि दही का थोड़ा सा टाइम मिल जाए, बेसन में अच्छे से फूल करके उसका जो टेस्ट और इन्हेंस हो करके आएगा। इसके बाद हम बेकिंग पाउडर डाले हैं हाफ़ टी स्पून, अब बेकिंग सोडा डाले हैं वन बाई फोर। तो ये दोनों चीज़ों को डाल करके आपको एक ही अथी सर्कल में अच्छे से घुमा लेना है इस तरह से। और जैसे ही आप इन दोनों चीज़ों को डालिएगा, पहले से हम एक चम्मच दही भी डाले हैं, तो दही अगर थोड़ी खट्टी भी है तो भी चलेगी और नहीं खट्टी है तो भी चलेगी। और इसके बाद ये बैटर देखिए हमारे कितने बबल्स हो गए हैं। अब इसे झटपट से ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो इन दो बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा डालने के बाद आपको ज़्यादा टाइम नहीं लेना है। उधर जो है हमारा जो पानी है वो स्टीम के लिए रख दिए हैं। और देखिए इसमें कितने बबल्स आए हैं, इसमें थोड़े से हम इस तरह से टैप कर लेंगे और टैप करके चलते हैं इसे झटपट से स्टीम करने का प्रोसेस में। अब हम एक कढ़ाई में दो कप पानी डाले हैं और उस पर एक स्टैंड लगा करके अच्छे से उसमें भाप आने दिए हैं जब तक उसमें एक अच्छा स्टीम आया है। इसके बाद इसको हम डाल करके उसको पैक कर देंगे। पैक करने के बाद जैसे ही आप लीड लगा दीजिएगा तो कम से कम आपको पंद्रह मिनट तक के इसको आपको नहीं खोलना है। इससे जो है इसका स्टीम निकल जाएगा और जो अच्छे से प्रॉपर ये फूल रहा है वो आपका टेम्परेचर जो है कम हो जाएगा और ढोकला आपका बैठ जाएगा। अब पंद्रह मिनट के बाद जब हम चेक किए तो देखिए हमारा ढोकला जो है थोड़ा बहुत और पकेगा। तो चार से पाँच मिनट के लिए फिर से हम लीड लगा करके इसे मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। टोटल हमको उन्नीस मिनट लगा है इसे कुक करने के लिए, तो आपका परफेक्टली आपका कुक हो जाएगा। अब जब चार मिनट बाद हम चेक किए तो एकदम नाइफ़ हमारा क्लीन आ रहा है। अब उसे उसी स्टीम पर फ्लेम ऑफ करके छोड़ देंगे। तब तक हम इसके लिए एक तड़का रेडी करेंगे। तड़का बनाने के लिए सबसे पहले हम दो चम्मच ऑयल लेंगे, उसमें हाफ टी स्पून डाल देंगे इसमें काली वाली मोटी सरसों, और इसके बाद हम डालेंगे इसे थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे। और क्रैकल होने के लिए इसके बाद हम इसमें डाल देंगे करी पत्ते। तो दस बारह हम लिए हैं करी पत्ते। करी पत्ते का फ्लेवर जो है इसके साथ बहुत ही अच्छा आता है। दो ग्रीन चिल्ली को हम बीच में चीरे लगा लिए हैं, उसको भी हम डाल दिए हैं। और सभी चीज़ों को थोड़ा सा हम इसे भून लेंगे ऑयल में, जिसकी वजह से इसका फ्लेवर जो है ऑयल में अच्छे से रिलीज हो जाएगा तो और भी टेस्ट अच्छा आएगा। इसके बाद half cup हम लिए हैं पानी। पानी को डालने के बाद डालेंगे एक चम्मच हम चीनी।
और हाफ़ चम्मच इसमें हम नमक इस्तेमाल करेंगे। तो पहले चीनी डालने के बाद हम नमक डाले हैं, इसके बाद दो मिनट इसे इस तरह से कुक कर लेंगे। half cup अगर पानी आप डालिएगा तो वन बाई फोर्थ आपका ये जो है वो तड़का बन करके रेडी हो जाएगा। तो और वन बाई फोर्थ आपका ये छनक जाता है। अब हमारा तड़का रेडी है, इधर स्टीम भी निकल चुका है क्योंकि बहुत गर्म था उस टाइम। अब इसे सावधानी से हमको निकाल लेना है इस तरह से और निकाल करके इसे अच्छे से एक से दो मिनट के लिए ठंडा कर लेना है। जैसे ही आपका एक से दो मिनट में ठंडा हो जाएगा, देखिए कितनी ही सॉफ्ट बना है। इसे बस इजी है इस तरह से किसी भी चीज़ से घुमाइएगा, ये ऑलरेडी अपना किनारा जो है छोड़ चुका है। और जिस तरह से केक को हम डीमोल्ड करते हैं उसी तरह से हम ढोकले को भी डीमोल्ड कर लेंगे। देखिए कितनी ही इजी तरीके से आपका ये निकल गया है, इसमें कितनी ही जाली आए हैं। तो इस तरीके से अगर आप ढोकला कभी नहीं घर पर ट्राई किए होंगे तो एक बार ट्राई कीजिएगा। और देखिए आपको काटने में कितना इजीली आपका ये कट जाएगा। तो मन चाहे पीसेस में आप काट करके इसको रेडी कर लीजिए। तो एक कप आपको बेसन से परफेक्टली आपके इतने बड़े साइज़ का जो ढोकला है वो बन करके रेडी हो जाएगा। और इस मेजरिंग से और इस रेसिपी को फॉलो करके बनाइएगा तो आपको कभी रिस्क नहीं होंगे। और थोड़े से भी जो ढोकले हैं आपके नहीं तो टूटेंगे और नहीं तो चिपकेंगे। इतनी ही बेहतरीन ढोकला जो है बन करके रेडी होता है। अब कट लगाने के बाद हम तड़के को डालेंगे। तो ढोकले में जब भी तड़के डाला जाता है तो कट लगाने के बाद डाला जाता है। इससे क्या है कि ढोकले के हर पीस में फ्लेवर जो है इक्वली आपका स्प्रेड होंगे और आपके जो ढोकले का फ्लेवर और टेस्ट है वो हर पीस में आपके अच्छे से एकदम आ जाएँगे। तो इसीलिए आपको इस तरह से चारों तरफ़ आपको तड़के को डालना है। इसमें थोड़ी सी मीठी और थोड़ी सी नमकीन, इसका फ्लेवर जो होता है बहुत बेहतरीन लगता है। थोड़े से हरे कटे धनिया है उसको हम इस पर डाल देते, स्प्रिंकल कर देते हैं। और ताज़ा फ्रेश नारियल, इसके बिना तो ढोकला अधूरा है, इसको ज़रूर आप डालिएगा तो खाने में इसका और भी टेस्ट का चार चाँद लग जाता है। इसका लुक और टेक्सचर देखिए, मार्केट से बेहतर आपका ढोकला जो है वो आपका घर पर बन करके रेडी हुआ है, वो भी झटपट से। आप बिना मेहनत के आपके बन जाएँगे। अब एक पीस आपको निकाल करके दिखाते हैं। तो देखिए कितनी ही जाली है इसमें और एक बार दबाने से ही कितनी ही दब रहा है, स्पंजी एकदम से है। और ऊपर से इसका जो हम केक टिन में बेक किए थे उसको दिखाते हैं कितना ही नीट एंड क्लीन है। और अब चलते हैं इसे हम सर्व करने के प्रोसेस में। तो सर्व भी करेंगे थोड़ा सा स्ट्रीट स्टाइल में। तो ये आपका ढोकला जो है झटपट से बन करके रेडी हो गया है। तो आप कभी भी जब भी आपको गुजराती खाने जिनको भी पसंद है, चाहे आपको जब भी मन है, तब ब्रेकफास्ट में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही बेहतरीन बनता है। थोड़ी सी भी इसे बनाना ट्रिकी नहीं है, बहुत ईजी तरीके से बन करके रेडी हो जाएँगे और बिना रिस्क के झटपट से बनेंगे। और मेरी ये रेसिपी मेरी ये रेसिपी को अपने अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इस तरीके से बनाइएगा। और मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरा वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।